वंदे मातरम। कैंसर के रोगी जिनमें रक्त की कमी बहुत ज़्यादा होती है, विशेष रूप में से ब्लड कैंसर में, आज हम आपको ब्लड कैंसर या अन्य कैंसर में शरीर में रक्त की अगर कमी है तो उसे कैसे पूरा कर सकते हैं, वो सारे पोषक तत्वों के बारे में विस्तार से बताएंगे। तो इसमें इस सीज़न में सबसे अच्छा कार्य करता है चुकंदर। चुकंदर को गुड़ के साथ भी आप प्रयोग कर सकते हैं, जूस निकाल के। विशेष रूप से चुकंदर के पत्तों में, चुकंदर के जड़ से ज़्यादा रक्त होता है तो चुकंदर के पत्ते सहित चुकंदर का जूस पिएं। दूसरे नंबर पे पालक का जूस बहुत ही अच्छा कार्य करता है, पालक का जूस पिएं या फिर पालक की सब्जी खाएं। उसके बाद सेव रक्त की कमी में बहुत ही लाभकारी है, सेव नियमित दो सेव अवश्य खाएं। उसके बाद अमरूद, अमरूद का प्रयोग करें, अमरूद बहुत ही लाभदायक है रक्त को बढ़ाने में। उसके बाद आपका अनार, अनार का जूस बहुत ही लाभदायक है, रोज़ाना पिएं। उसके बाद गाजर, गाजर का जूस एक दो गिलास अवश्य पिएं। गाजर के जूस के बाद आप एक और महत्वपूर्ण औषधि है आंवला। या तो गाजर के जूस में ही आप आंवला मिला लें या फिर अलग से आंवले का जूस बना के भी पी सकते हैं। आंवले का मुरब्बा भी खा सकते हैं, चटनी भी खा सकते हैं। आंवले की चटनी में शहद मिला सकते हैं, वो खा सकते हैं। आप शहद और चुकंदर का रस मिला के पीजिए, इससे भी खून बहुत बढ़ता है। इसके अतिरिक्त लहसुन और उसमें थोड़ा सा नमक मिला के उसकी चटनी खाने से भी रक्त तेज़ी से बढ़ता है। दूध, रात को दूध के अंदर दो खजूर मिला के हल्का सा गर्म करें। गर्म करने के बाद दूध पिएं और खजूर भी खा लें, इससे भी रक्त बहुत तेज़ी से बढ़ता है। गिलोय, गिलोय का जूस पिएं, रस निकालें, उसमें तुलसी मिला के ले लें, वो भी रक्त के लिए बहुत अच्छा है। आंवले का रस और जामुन के रस को समान मात्रा में मिलाकर पीने से भी खून बहुत तेज़ी से बढ़ता है। कच्चे सिंघाड़ा बहुत ही अद्भुत है खून के लिए, कच्चा सिंघाड़ा खूब खाएं। दो या तीन चम्मच तिल को पानी में भिगो दें और बाद में दो से तीन घंटे के बाद उसको लोडी सलावटे के माध्यम से पीस लें और उसके अंदर एक चम्मच शहद मिला के रोगी को चटाएं, इससे भी खून बहुत तेज़ी से बढ़ता है। अंगूर का सेवन खून बढ़ाने में बहुत लाभदायक है और इस सीज़न में अंगूर नहीं है तो आठ दस मुनक्का अंजीर इनको भिगो के आप अवश्य खिलाएं रोगी को।
नारियल पानी खून को बढ़ाने में बहुत ही लाभदायक है, इसलिए नारियल पानी का अवश्य प्रयोग करें जिससे खून बढ़ेगा। तो ये सारी औषधियों का प्रयोग आप निरंतर करें जिससे कि रोगी का खून तेज़ी से बढ़ाया जा सके। एक और मेरा निवेदन है, बहुत सारे रोगी जिनकी चिकित्सा गुरुकुल में चल रही है और विशेष रूप से रक्त कैंसर के रोगी जिनको दो दो महीने हो गए हैं ब्लड चढ़वाए हुए हो, किसी भी सूरत में अगर ब्लड कम होता है तो ब्लड चढ़वाने की बजाय प्रयास ये करें आज से ही कि दो गिलास अनार का जूस, एक गिलास गाजर का जूस, चकुंदर का जूस, आंवला, ये चीज़ें जितनी भी बताई इनकी मात्रा बढ़ा दें जिससे कि उनको रक्त चढ़वाने की आवश्यकता ना पड़े। क्योंकि एक बार हमारा शरीर को हम एक दूर हो चुके हैं रक्त चढ़वाने की प्रक्रिया से, दो महीने ढाई महीने में हो चुके हैं। अगर हम इस पीरियड को जितना बढ़ाते जाएंगे उतना जल्दी हम ठीक होंगे। इसके अतिरिक्त आप क्षारीय पानी का भी प्रयोग कर सकते हैं जिससे रक्त जल्दी से जल्दी आपका बढ़ेगा। और क्षारीय पानी गंगा का सबसे ज़्यादा है, या फिर पानी के अंदर गौमाता के गोबर के कैंडों की जो भस्म बनती है वो मिला के पिएं तो वो भी इसमें सहायक होगा। वंदे मातरम, जय भारत, भाई राजीव दीक्षित अमर रहें।